नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Sonu Singh और आप देख रहे हैं Sonu Singh PPT wale। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Perception के बारे में। तो इस पूरी वीडियो में हम डिस्कस करेंगे क्या होता है Perception और क्या कुछ फैक्टर्स हो सकते हैं जो Perception को इन्फ्लुएंस या अफेक्ट करते हैं। और इसके जस्ट बाद एक वीडियो आएगी, लिंक ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में होगा, जब तक मैं बना चुका हूँ ये वीडियो, जब तक ये वाली अपलोड होगी। उसके अंदर हम डिस्कस करेंगे क्या होता है परसेप्चुअल प्रोसेस, क्योंकि ये वीडियो ऑलरेडी बहुत लंबी हो जाएगी तो एक ब्रेक के बाद वो वाली आप वीडियो देख सकते हो परसेप्चुअल प्रोसेस के लिए। ठीक है, अगर आप परसेप्चुअल प्रोसेस के लिए ही आए हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, आप जाके देख सकते हो प्रोसेस वाली वीडियो। पहले ये बात करते हैं कि क्या होता है Perception. Perception होता है सोचना, ठीक है, आप दूसरों के बारे में क्या सोचते हो, दूसरे आपके बारे में क्या सोचते हैं, ठीक है, वो सब होता है Perception. जैसे आप मेरी वीडियो देख रहे हो तो आप मेरे बारे में क्या सोच रहे हो इस टाइम पे, मेरे अपीयरेंस को लेकर क्या सोच सकते हो, आप मेरे बैकग्राउंड को लेकर, इस लाइट को लेकर, क्या कुछ भी चीज को लेकर कुछ भी अगर आप सोच रहे हो तो वो आपका Perception है मेरे प्रति। ठीक है, आप उस टाइम पे Perceiver हो, मैं आपका टारगेट हूँ, और ये जो भी टाइम हो रहा है या जो भी एनवायरनमेंट है, ये सिचुएशन है जिसके तहत आप ये Perception बना रहे हो मेरे प्रति। ठीक है, तो Perception क्या होता है? पांच सेंसेस होते हैं हमारे, टेस्ट, स्मेल, touch, sound और sight. ठीक है, इन पांच सेंसेस से अगर आप कुछ भी इनपुट ले रहे हो एनवायरनमेंट में, जिस एनवायरनमेंट में आप रह रहे हो, जो भी आपके इर्द गिर्द हो रहा है वो सारा आपका एनवायरनमेंट है। अगर उस एनवायरनमेंट से आपके पांच सेंसेस के जरिए कुछ भी इनपुट आ रहा है आपके अंदर और उसको आप ऑर्गेनाइज करके दिमाग में सेलेक्ट करके ऑर्गेनाइज करके उसके कोई आप मीनिंगफुल पिक्चर बना रहे हो ना उस चीज़ की, तो आप उसके बारे में Perception बना रहे हो। ठीक है, तो यही होता है Perception. और अगर लिखने वाली टर्म में बोला जाए तो एक छोटी सी डेफिनेशन है, यहाँ पे साइड में आ जाएगी, आप लिख सकते हो लिखना हो तो। In simple sense perception means perceiving. Perception का मतलब होता है परसीव करना, कुछ भी ऑब्जर्व करना। Perception को हिंदी में बोल सकते हैं अनुभूति करना, अनुभव करना, या किसी चीज को समझना या किसी चीज को ऑब्जर्व करना। ठीक है, that is giving meaning to the environment around us. जो भी एनवायरनमेंट है हमारे इर्द गिर्द, जो भी चीजें हो रही हैं उसको मीनिंग देना ही होता है Perception. उसके बारे में आप क्या सोच रहे हो, आपके अंदर वो इनपुट जा रहा है एनवायरनमेंट से, कुछ भी चीज़ हो रही है आप उसको देख रहे हो या सुन रहे हो या छू रहे हो या टेस्ट कर रहे हो या स्मेल कर रहे हो, तो आप उसके बारे में क्या सोच रहे हो इन रिटर्न। ठीक है, वो हो गया आपका Perception उस चीज़ के प्रति। Perception is the process by which people select, organize, interpret information to form a meaningful picture of the world. ठीक है, Perception एक ऐसी प्रोसेस है जिसके जरिए जो लोग होते हैं वो सेलेक्ट करते हैं। जो एनवायरनमेंट सब कुछ हो रहा है वो सब कुछ तो आप नहीं देख सकते ना, उसमें से सेलेक्टिव चीजें आप देखते हो, उसको ऑर्गेनाइज करते हो अपने दिमाग में कि क्या क्या चीजें हैं, फिर ठीक है उसकी फिर मीनिंगफुल पिक्चर बनाते हो, उस चीज को समझते हो, उस चीज को इंटरप्रेट करते हो।
ठीक है, वही चीज़ होती है Perception. अब अगर बात करें कि क्या फैक्टर्स हो सकते हैं जो Perception को अफेक्ट करते हैं, तो भाई तीन चीज़ें ही होती हैं Perception में। Perceiver होता है, टारगेट होता है और सिचुएशन होती है। तो यही तीन चीज़ें होती हैं जो Perception को अफेक्ट कर सकती हैं। Characteristics of the perceiver, characteristics of the target and characteristics of the situation. इस तीन चीज़ों के अंदर बहुत सारे सब पॉइंट्स होते हैं जो Perception को अफेक्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले डिस्कस करेंगे हम कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द Perceiver या जो भी ऑब्जर्वर है। अगर मैं आपको, मैं आपके प्रति कोई Perception बना रहा हूँ या कोई एक बंदा दूसरे बंदे के प्रति बना रहा है Perception, तो उस बंदे की क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हो सकती हैं जो उसके Perception को अफेक्ट कर सकती हैं। तो यहाँ पे कुछ छह चीजें हैं जो कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द Perceiver में आ सकती हैं, जो कि है attitude, motive, interest, experience, expectation and self concept. अब बात करते हैं Attitude की। जो बंदा Perception बना रहा है उसका Attitude भी उसके Perception को काफ़ी हद तक इफेक्ट करता है। कैसे करता है? जैसे कि एग्जाम्पल लो, कंपनीज में क्या होता है कि जो एम्प्लॉयज़ आए हैं, मान लो नए नए एम्प्लॉयज़ आए हैं, उनका अगर पॉजिटिव Attitude है जो भी काम हो रहा है उसके प्रति, तो वो बहुत अच्छा काम करेंगे या मैनेजमेंट को सपोर्ट करेंगे, पूरी तरीके से अपना हंड्रेड परसेंट देंगे, ठीक है। वहीं अगर एम्प्लॉयज़ का नेगेटिव Attitude है काम के प्रति, वो काम करना ही नहीं चाहते हैं, तो उनका Perception काम के प्रति नेगेटिव ही रहेगा। तो उनका जो पर्सनल Attitude है वो भी इफेक्ट करता है Perception को। एक और एग्जाम्पल आप इसका ले सकते हो, जैसे कि एक बंदा गया इंटरव्यू देने, जो इंटरव्यूअर था उसका Attitude यही था कि इस जॉब के लिए है ना जो लड़कियां ही सही हैं, बस लड़के नहीं हो सकते इसके लिए क्वालिफाई। तो उसका Attitude अगर वो है तो उस जो कैंडिडेट आ रहा है उसके लिए जो Perception बनेगा उसका इंटरव्यूअर का, वो नेगेटिव ही बनेगा, ठीक है। तो उसका Attitude भी Perception को अफेक्ट कर रहा है। सेकंड होता है मोटिव, कि क्या आपका उद्देश्य है Perception बनाने के टाइम पे, ठीक है। जैसे आप अगर मेरे को देख रहे हो तो अगर आपका पढ़ने का उद्देश्य है तो आप उस हिसाब से Perception बनाओगे, आपका मस्ती करने का या कुछ स्लैंग सुनने का उद्देश्य है तो आप उस हिसाब से Perception बनाओगे। थर्ड होता है Interest, कि जो भी आप चीज़ देख रहे हो, जो भी आप चीज़ ऑब्जर्व कर रहे हो, उसमें आपका कितना Interest है। अगर ज़्यादा Interest है तो आपका Perception अलग होगा उसके टाइम पे। जैसे कि क्या होता है कि जैसे मान लो कोई पेरेंट है, वो टीवी में कोई न्यूज़ चलाता है, तो उस टाइम पे बच्चों का Interest वहाँ पे नहीं होता है, तो इसलिए उनका Perception नेगेटिव ही रहता है कि क्या यार न्यूज़ न्यूज़ देखते रहते हैं। लेकिन अगर उनका Interest है न्यूज़ में थोड़ा सा भी, तो उनका Perception न्यूज़ के प्रति बहुत अच्छा होता है कि हाँ भाई न्यूज़ सुनना चाहिए, बहुत अच्छी चीज़ होती है, हमें नॉलेज होती है बाकी देश दुनिया में क्या चल रहा है उसकी, ठीक है। तो Interest बहुत मैटर करता है Perception बनाते टाइम। अगर आप मेरे को देख रहे हो, आपको इस टॉपिक में या इस लेक्चर में थोड़ा सा भी Interest है तो आपका Perception अलग होगा मेरी तरफ। अगर आपको इस टॉपिक में Interest ही नहीं है, आपको पता ही नहीं कि टॉपिक क्या होता है, आपके सिलेबस में है ही नहीं टॉपिक, फिर भी आप अगर ये वीडियो देख रहे हो तो आपका Perception बिल्कुल अलग होगा, ठीक है। आप मेरी आवाज़ को तो सुन रहे होगे लेकिन समझ नहीं रहे होगे क्या मैं बोल रहा हूँ।
फोर्थ होता है Experience, कि Perception जो बना रहा है उसका पास्ट Experience कैसा है उस चीज़ को लेकर। जैसे कि मान लो आप, आप दोबारा से वीडियो का ही एग्जांपल ले सकते हैं कि आप अगर मेरी वीडियो, अगर मेरे पुराने स्टूडेंट्स मेरी वीडियो देख रहे हैं जो मेरे को जानते हैं, जिन्होंने मेरे को पहले सुना हुआ है, उनका Perception अलग होगा, उनका समझने का तरीका अलग होगा मेरी वीडियो से, और जो नए नए आए हैं बिल्कुल उनका Perception का तरीका वो अलग अलग चीज़ें सोच रहे होंगे इस टाइम पे, ठीक है। तो ये हो सकता है Experience कि पास्ट में उसके साथ कितना हुआ है वो चीज़, ठीक है, तो उसके लिए भी Perception हो सकता है। जैसे कि क्या होता है कि कई बार आपने सुना होगा दो तरीके के एम्प्लॉयज़ होते हैं किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में, एक बहुत ज़्यादा टेन्योर्ड होते हैं, पास्ट Experience उनका बहुत ज़्यादा होता है, और एक बिल्कुल नए एम्प्लॉयज़ होते हैं जो बिल्कुल कॉलेज खत्म हुआ है, नए नए आए हैं एकदम। तो जो एक्सपीरियंस्ड एम्प्लॉयज़ हैं उनका नज़रिया जो होगा ना जॉब को देखने का या काम करने का, Perception बनाने का, वो अलग होगा नए एम्प्लॉयज़ के नज़रिए से, ठीक है। नए एम्प्लॉयज़ भाई लर्निंग की चीज़ें देखेंगे इसके अंदर, हाँ भाई ये, ये चीज़ें सीख सकते हैं, क्या क्या चीज़ें हैं, वो क्यूरियस रहेंगे हर एक चीज़ के लिए। लेकिन जो एक्सपीरियंस्ड एम्प्लॉयज़ हैं उनको पता है कि कैसे काम होता है, तो उनका Perception बनाने का तरीका अलग होगा उस जॉब के लिए। फिफ्थ होता है Expectation. अगर आप किसी चीज़ से कुछ एक्सपेक्ट कर रहे हो और वो चीज़ वैसे नहीं होती है तो आपका जो Perception है, आपका जो नज़रिया है उस चीज़ को देखने का, वो अलग हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल, कंपनी में कोई भी एम्प्लॉय होता है, वो अपनी जॉब से बहुत ज़्यादा खुश होता है और उसको Expectation होती है कि हमारा जो मैनेजमेंट है या जो भी हमारा एम्प्लॉयर है उस हमें बहुत अच्छी सैलरी देगा। लेकिन अगर मान लो उनकी सैलरी आती है और उतनी अच्छी नहीं आती है, Expectation के हिसाब से नहीं आती है, तो उनका जो Perception है, जो भी अच्छी जॉब का Perception था, वो डिस्टॉर्ट हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे भी Perception बहुत ज़्यादा अफेक्ट होता है किससे, Expectation से, कि आपकी पहले उस चीज़ से लेकर क्या Expectation है और क्या नहीं है। लास्ट होता है Self Concept. अगर कोई Perceiver है, वो कुछ पर्टिकुलर Perception बना रहा है, तो उसका Self Concept, वो किस तरीके का इंसान है, उसका इनर सेल्फ कैसा है, वो भी उस चीज़ को इफेक्ट करेगा, ठीक है। अगर वो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव बंदा है, बहुत ज़्यादा अच्छा बंदा है, बहुत ज़्यादा मोटिवेटेड बंदा है, तो वो अलग तरीके से उस चीज़ को देखेगा। जैसे कि एक जो जोक सुना होगा आपने जाकिर खान का कि उसके पापा आते हैं, घर को अलग ही नज़रिए से देखते हैं, उनकी मम्मी अलग ही नज़रिए से देखती हैं, तो उनका क्या है, वो Self Concept है, उन चीज़ उनको पता है कि कैसी चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो ये हो गया कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द Perceiver के बेसिस पे कुछ छह पॉइंट। सेकंड होता है कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द Target, कि किस चीज के लिए Perception बनाया जा रहा है, उसकी क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, वो भी इफेक्ट करेंगी Perception को। इसमें सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट जो होता है वो होता है Physical appearance, ठीक है। जो भी आपका सब्जेक्ट है या जो भी आपका टारगेट है जिसके लिए आप Perception बना रहे हो, उसका Physical appearance कैसा है। जैसे आप मेरे, मेरे को देख रहे हो तो मेरा Physical appearance कैसा है वो भी आपके Perception को मैटर करेगा, ठीक है।
या जो भी इस वीडियो में चीज़ें हैं उसका Physical appearance कैसा है, दिखने में कैसे है, इसका एक एग्जांपल ले सकते हो। जैसे पार्टी में अगर आप कोई एक ड्रेस पहन के जाते हो, पार्टी वेयर पहन के जाते हो, तो ठीक है, आपको सेम जैसे और ऑर्डिनरी लोगों को वो किया जाता है वैसे आपको परसीव किया जाएगा, ठीक है। या तो आप बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव हो तो आपको बहुत अच्छा परसीव किया जाएगा, आपके बारे में अच्छे अच्छे परसेप्शंस बनेंगे। लेकिन अगर आप बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव नहीं हो या बहुत कम अट्रैक्टिव हो, सबसे कम अट्रैक्टिव हो, सबसे गंदे दिख रहे हो पार्टी में, तो आपके बारे में Perception बनाई जाएगी। तो दो ही तरीके हो सकते हैं, या तो बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव या बहुत ज़्यादा कम अट्रैक्टिव। ऑर्डिनरी बंदों के लिए Perception अलग होती है, बहुत ज़्यादा लोगों के लिए Perception अलग होती है, बहुत कम अट्रैक्टिव लोगों के लिए Perception अलग होती है। तो Physical appearance बहुत मैटर करती है Perception बनाते टाइम। सेकंड होता है Verbal communication, कि जो भी चीज़ें आप बोल रहे हो या जो भी चीज़ें आपका जो टारगेट है वो बोल रहा है, वो आप सुन के आप उसके लिए Perception बना सकते हो। Verbal communication में कम्युनिकेशन स्किल्स हो सकती हैं, voice tone हो सकती है कि किस तरीके की उसकी आवाज़ आ रही है, ठीक है, और पोलाइटनेस कितनी है उसकी आवाज़ में, accent क्या है उसकी आवाज़ का, ये सारी चीज़ें Verbal communication होती हैं जिसके जरिए Perception, जो Perceiver है वो ये चीज़ देखता है अपने टारगेट में और उसके बाद उसको परसीव करता है या Perception बनाता है उस टारगेट के प्रति। थर्ड हो सकता है नॉन Verbal communication. अब जितना Verbal communication इफेक्ट करती है Perception को, उससे कहीं ज्यादा non, non verbal communication effect करती है। बिना बोले आप कुछ भी चीज़ कर सकते हो या आपका टारगेट कुछ भी चीज़ कर रहा है। आई कांटेक्ट हो सकता है, बॉडी पॉस्चर हो सकता है, इसमें फेशियल एक्सप्रेशंस हो सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं जो नॉन वर्बल तरीके से हो सकती हैं और उस जो टारगेट में हो रही है नॉन वर्बल तरीके से, ठीक है। जैसे कि कई बार होता है कि आप इशारे इशारों में चीज़ें समझ जाते हो या बहुत ज़्यादा कोई इशारा कर रहा है तो आप उसके लिए कुछ ना कुछ Perception बनाने लग जाते हो, ठीक है। तो ये चीज़ भी Perception को इफेक्ट करती है, नॉन Verbal communication वाली चीज़। कई बार होता है ना कि यार ये बंदा तो ऐसे चल रहा है कि मतलब इसके बारे में Perception बना लो कि भाई इसके पैर में कुछ ना कुछ चोट वोट लगी होगी, बेशक नहीं लगी हो, वो कुछ टाइम के लिए वैसा चल रहा है, नॉन Verbal communication है वो, ठीक है। फोर्थ होता है ऑब्जेक्ट। जैसे कि एक बोला जाता है कि अगर बहुत सारी चीज़ें ग्रुप में रखी हुई है ना तो आप उसको ग्रुप में ही परसीव करते हो, उसके बारे में Perception बनाते हो, ग्रुप में ही बनाते हो। जैसे कि एक एग्जांपल ले सकते हो, कोई एक स्कूल पिकनिक पे ग्रुप जा रहा है, ठीक है, तो आप उसको एज अ ग्रुप ही परसीव करोगे, ठीक है, अकेले कोई एक एक स्टूडेंट को परसीव नहीं करोगे, एक एक स्टूडेंट के बारे में Perception नहीं बनाओगे। तो जो ऑब्जेक्ट्स होते हैं जिस तरीके से वो प्रेजेंट किए जाते हैं टारगेट में, वो भी चीज़ Perception को इफेक्ट करते हैं, ठीक है। अगर वो ग्रुप में है तो आप उसको ग्रुप की तरह परसीव करोगे, अगर वो अकेले अकेले इंडिविजुअली हैं तो उनको इंडिविजुअली परसीव करोगे। थर्ड होता है कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द सिचुएशन। आप Perceiver का तो कैरेक्टरिस्टिक हो गया कि Perceiver के जो भी कैरेक्टरिस्टिक्स है वो Perception को इफेक्ट करेंगे। कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द टारगेट हो गया। अब कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द सिचुएशन कि किस टाइम पे वो Perception बनाया जा रहा है, किस सिचुएशन में, किस एनवायरनमेंट में वो Perception बनाया जा रहा है। इसमें सबसे पहला जो आता है वो टाइम ही आता है कि अलग-अलग टाइम पे अलग-अलग Perception हो सकते हैं सेम चीज़ के भी। जैसे मान लो कि मैंने एक पार्टी वेयर ड्रेस खरीदी, ठीक है, वो ड्रेस मैं पहन के जाता हूँ पार्टी में, तो मेरी तरफ लोगों का Perception अलग होगा, बजाय उसके अगर मैं वही ड्रेस पहन के चला जाता हूँ ऑफिस में, पार्टी वेयर ड्रेस पहन के, तो वहां पे जो ऑफिस के लोग होंगे उनका Perception अलग होगा। भाई मैं तो सेम हूं ना, स्टिमुलाई जो है वो तो सेम है, लेकिन Perception अलग अलग हो सकता है क्योंकि चेंज ऑफ टाइम की वजह से, ठीक है। सेकंड होता है वर्क सेटिंग। वर्क सेटिंग में क्या होता है कि काम के टाइम पे आपके एम्प्लॉयर या जो भी चीजें हैं, आप काम के टाइम पे अलग Perception बनाते हो, क्योंकि आप काम जैसे ऑफिस में जा रहे हो तो आप जो भी ऑफिस के लोग होंगे उनके प्रति आप अलग Perception बनाओगे। जो जिस टाइम पे भी आप काम कर रहे हो उस टाइम पे आपका Perception अलग रहेगा हर एक चीज को लेकर, ठीक है। थर्ड होता है सोशल सेटिंग, कि आप जो काम के अलावा जो भी आप सोसाइटी में रह रहे हो या जिस, जिन भी लोगों के साथ मिलजुल रहे हो काम के अलावा उनके प्रति क्या Perception बना रहे हो वो अलग रहेगा, ठीक है। वर्क सेटिंग और सोशल सेटिंग का Perception अलग अलग हो सकता है। तो ये तो हो गया सिचुएशन, ठीक है। तो यहाँ पे तीन चीजें हमने डिस्कस करी, characteristics of the perceiver, characteristics of the target and characteristics of the situation, कि किस सिचुएशन में Perception बनाया जा रहा है। ये तीन चीजें Perception को बहुत ज्यादा इफेक्ट करती हैं, ठीक है। यही तीन चीजें नहीं होती, बहुत सारी चीजें होती हैं जो Perception को इफेक्ट करती हैं, लेकिन लिखने के लिए अगर एग्जाम में लिखना है तो ये तीन चीजें मोर देन इनफ हैं। तो यही था इस वीडियो में। ये वीडियो अभी खत्म नहीं हुई है, टॉपिक अभी खत्म नहीं हुआ है। नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा प्रोसेस ऑफ Perception, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम्स में पूछा जा सकता है। तो वो वीडियो जरूर देख लेना कि क्या प्रोसेस होती है, क्या प्रक्रिया होती है Perception बनाने की, कैसे कोई भी आदमी Perception बना सकता है या कोई भी इंसान Perception बनाता है जनरली, ठीक है। तो अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कर देना, पसंद तो आई जाती है, और सब्सक्राइब करना मत भूलना। अगर मेरे चैनल पर नए आए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना ताकि आपको ऐसे वीडियोज़ के अपडेट्स आते रहें। बेल आइकन आपकी मर्जी, आप दबा भी सकते हो, नहीं भी दबा सकते हो, ठीक है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको कोई भी डाउट है इस वीडियो में, कोई भी दिक्कत है, कोई परेशानी है, तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप लिख सकते हो। कोई भी क्वेश्चन भी हो सकता है आपका, कुछ इश्यूज हो सकते हैं तो लिख सकते हो, ठीक है। काफ़ी टॉपिक्स हैं मेरे पास यार अभी पेंडिंग पड़े हुए हैं, उस पर भी वीडियोस बनानी है। पीछे आप देख रहे होगे यहाँ पे स्टिकी notes लगा रखे हैं, ये सारे टॉपिक्स हैं, जल्दी से जल्दी कवर करने की कोशिश की जाएगी और सब पे वीडियो बनाने की कोशिश की जाएगी, काम जारी है, ठीक है, टेंशन वाली कोई बात नहीं है। तो मिलते हैं हमसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care, have a nice day.